Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, पिछले वाले वीडियो में जिस तरह से हमने फिजिक्स की blueprint as well as reduce syllabus को आप तक के इंग्लिश में ट्रांसलेट करके पहुंचाया था पीडीएफ फॉर्म में, उसी तरह आज इस वाले वीडियो में हम लोग chemistry की blueprint as well as reduce syllabus की बात करने वाले हैं। सो अगर आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा तो मैंने आपको बता दूं, पिछले वाले वीडियो में आप लोगों की जो फिजिक्स की blueprint जो इस तरह से हिंदी में आई थी उसको पूरी तरह से इंग्लिश में ट्रांसलेट करके एज वेल एज आपका रिड्यूस syllabus जो कि हिंदी में था उसको भी पूरी तरह से इंग्लिश में ट्रांसलेट करके समझाया है पिछले वाले वीडियो में, एज वेल एज उसकी जो पीडीएफ है वो आप लोगों को प्रोवाइड की है। अगर वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको जा करके देख सकते हैं। तो जैसा आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे ये पीडीएफ जो है आप लोगों के chemistry की blueprint as well as reduce syllabus की पूरी तरह से हिंदी में। जाहिर सी बात है आप लोगों को इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, तो इसको मैं आप लोगों को मैंने जो पीडीएफ बनाई है इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उसके माध्यम से समझाने जा रहा हूँ। तो देखो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि मैं आप लोगों के लिए इतने एफर्ट्स डाल रहा हूँ। देखो इस तरह की पीडीएफ बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है एंड मैं आप लोगों तक इतना इंटरेस्टिंग कंटेंट लेकर के आ रहा हूँ। तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सब तक ऐसी चीज़ें पहुँच पाए। ठीक है गाइस, तो मैं चल लेकर के चलता हूँ आप लोगों को मेरी पीडीएफ पे और आप लोगों को सारी चीज़ें जो हिंदी में लिखी है उसको इंग्लिश में समझाने की कोशिश करता हूँ। तो गाइस ये जो पीडीएफ आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये chemistry की आप लोगों की blueprint as well as reduce syllabus की इंग्लिश में ट्रांसलेटेड पीडीएफ है। पीडीएफ गाइस मैंने खुद बनाई है, इसके माध्यम से मैं आप लोगों को जो रिड्यूस syllabus है और जो blueprint है वो समझाने जा रहा हूँ। अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल की मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइस आप लोगों को अगेन बोल रहा हूँ, अगर आप लोगों को ये कंटेंट पसंद आता है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because अभी आगे आने वाले टाइम में अभी blueprint आ चुका है। जैसे इसका एक्सप्लेनेशन वगैरह खत्म होता है मैं आप लोगों के लिए important question according to your new blueprint लेकर के आऊँगा। तो हम बात करते हैं आप लोगों के सबसे पहले blueprint की, फिर उसके बाद हम रिड्यूस syllabus पे जाएंगे। तो blueprint आप लोगों का कुछ इस प्रकार से है। इसमें सबसे पहला जो आप लोगों का यूनिट आता है वो है सॉल्यूशंस। तो सॉल्यूशन इससे पहला वाला जो चैप्टर था वो तो हट चुका है, ठीक है, सॉलिड स्टेट। तो सॉल्यूशन से स्टार्ट होगा हमारा। तो सॉल्यूशंस में से आप लोगों को सात नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें दो नंबर का सॉरी एक नंबर के दो क्वेश्चन यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दो रहेंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, तीन नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा। सेकंड चैप्टर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में से आप लोगों को पूरा नौ नंबर का पूछा जाने वाला है, जिसमें दो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा और पाँच नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन रहेगा। उसके अलावा तीसरा चैप्टर जिसका नाम केमिकल काइनेटिक्स है, इसमें से सात नंबर का पूछा जाएगा, दो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, दो नंबर का एक एज वेल एज तीन नंबर का एक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा इस वाले चैप्टर से। चौथे चैप्टर की बात करें जो कि आता है D and F block elements, तो इसमें से आप लोगों को सात नंबर का टोटल पूछे जाने वाला है, जिसमें आप लोगों को चार ऑब्जेक्टिव एज वेल एज तीन नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। पांचवा चैप्टर आता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, तो इसमें से सात नंबर का टोटल पूछा जाएगा, तीन ऑब्जेक्टिव आएंगे एक नंबर के लिए और उसी के साथ दो नंबर का एक क्वेश्चन देखने मिलेगा। अब आते हैं हम हमारे halo alkanes and halo arenes पे, तो इसमें से छः नंबर का पूछा जाएगा। छः में से दो आप लोगों को ऑब्जेक्टिव रहेंगे और उसके साथ साथ चार नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। सातवें नंबर पे आता है आप लोगों का अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर। जिस वाले चैप्टर से आप लोगों को टोटल छः नंबर का पूछा जाएगा। इसमें से आप लोगों को तीन ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, उसी के साथ साथ यहाँ पे तीन नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन भी देखने के लिए मिलेगा अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर वाले चैप्टर से। अगला चैप्टर आता है aldehyde, ketones and carboxylic acid, तो इसमें से आप लोगों को टोटल आठ नंबर का पूछा जाएगा। इसमें आप लोगों को ओनली एक ऑब्जेक्टिव रहेगा, एक आप लोगों को दो नंबर का क्वेश्चन देखने मिलेगा और उसी के साथ साथ पाँच नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन इस वाले चैप्टर से देखने के लिए मिलेगा हम लोगों को। नौवां चैप्टर आता है अमीन्स, तो अमीन्स में से आप लोगों को छः नंबर का पूछा जाएगा टोटल, जिसमें से आप लोगों को चार नंबर के चार ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, उसी के साथ दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। Last and beyond the list आता है हमारा बायोमोलिक्यूल्स, तो बायोमोलिक्यूल्स में आपको सात नंबर का पूछा जाएगा, पांच ऑब्जेक्टिव और एक दो नंबर का क्वेश्चन। इस तरह से आप लोगों का जो चैप्टर वाइज blueprint है ये एमपी बोर्ड द्वारा दिया गया है। आप देख सकते हैं गाइस, मैंने इसको कितनी ईजी लैंग्वेज में इंग्लिश में ट्रांसलेट करा है। आप चाहो तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को बस आपको जा करके सब्सक्राइब करना है और वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अगर आप गाइस देखो मुझे किसी तरह की कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो मेरे contact as well as Instagram वगैरह में आप लोग को शो कर रहा हूँ, आप यहाँ पर मुझसे पूछ सकते हैं। इसके बाद आप लोगों की जो blueprint थी उसके नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए थे, वो कुछ इस प्रकार से थे। बोला जाता है कि सत्तर नंबर का पेपर है, टोटल आप लोगों को तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा। क्वेश्चन पेपर आप लोगों का चालीस परसेंट ऑब्जेक्टिव कंसिस्ट करेगा, चालीस परसेंट आप लोगों के सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, बीस टाइप परसेंट आप लोगों के एनालिटिकल टाइप के क्वेश्चन आप लोगों के क्वेश्चन पेपर में देखने के लिए मिलेंगे आपको। फिर उसके बाद एक पॉइंट लिखा था वहाँ पे, क्वेश्चन नंबर एक से चार तक ट्वेंटी एट ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जिसमें सात टिक द करेक्ट, सात फिल इन द ब्लैंक, सात मैच द पेयर एंड सात वन वर्ड आंसर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, जिसपे कि एक मार्क्स एक क्वेश्चन को दिया जाएगा। ठीक है, उसके अलावा तीसरा पॉइंट इसमें बताया गया था कि ऑब्जेक्टिव को छोड़ करके सारे क्वेश्चन में आप लोगों को और का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे दो नंबर का क्वेश्चन है तो दो नंबर का एक क्वेश्चन, उसके और में एक और क्वेश्चन आएगा, जिसमें से कि आपकी चॉइस होगी आप कौन सा करना चाहते हैं। उसके अलावा यहाँ पे वर्ड लिमिट वगैरह दे रखी है कि वेरी शॉर्ट आंसर आप लोगों को तीस वर्ड में ख़त्म करना है, शॉर्ट आंसर आप लोगों को seventy five, long answer one twenty, और जो पाँच नंबर के लिए आते हैं बड़े क्वेश्चन वेरी लॉन्ग उसको वन फिफ्टी वर्ड्स के अंदर खत्म करना है। और डिफिकल्टी लेवल आपका रहेगा forty percent easy, forty five percent moderate as well as fifteen percent difficult. तो ये था कुछ इंस्ट्रक्शन। अब आते हैं हमारे रिड्यूस syllabus की तरफ। तो गाइस देखो रिड्यूस syllabus बहुत ईजीली यहाँ पे मेंशन्ड है। Chapter number one solid state, chapter number four surface chemistry, chapter number six extraction of metals and metallurgy, chapter number eight P block elements, chapter number fifteen polymers and chapter number sixteen chemistry in everyday life. तो ये जो चैप्टर है एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छः चैप्टर्स पूरी तरह से रिड्यूस हो चुके हैं। इनमें से कोई तरह का किसी तरह का कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को नहीं दिया रहेगा। मैं आप लोगों को यहाँ पे लिखा है जैसे chapter number one solid state, तो साइड में लिखा है कंप्लीटली रिड्यूस, यानी इसमें से किसी तरह का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। यानी ये जो चैप्टर से पूरी तरह से हट चुके हैं आप लोगों के syllabus में से, इसमें से आप लोगों को किसी तरह का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो यही थे आप लोगों का chemistry का blueprint explanation. आगे वाले वीडियोज़ में आप लोगों को बायोलॉजी, मैथमेटिक्स वगैरह का, हिंदी इंग्लिश का भी लेकर के आऊँगा। अगर आप लोगों को किसी तरह का कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आप लोगों को नीचे विजिबल दिख रहा है। ये रहे मेरी इंस्टाग्राम आईडी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।